हाय गाइस, क्या आप लोगों को पता है कि यूके में Optometrist का क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, क्या सैलरी रेंज है और क्या प्रोफेशनल ग्रोथ वगैरह है? तो चलिए इस वाले वीडियो में डिस्कस करते हैं। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल Optometrist की यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है और Optometrist यहाँ की जो शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट है उसमें है, मतलब यहाँ पे जितनी ज़रूरत है उतनी मैन पावर है नहीं ऑप्टोमेट्री प्रोफेशनल्स के लिए। तो Optometrist के लिए आपको यहाँ पे अगर काम करना चाहते हो तो आपके लिए आपके पास दो चीज़ होना चाहिए। एक तो एक डिग्री होनी चाहिए ऑप्टोमेट्री में, उसके बाद कम से कम एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, क्लिनिकल एक्सपीरियंस। और यहाँ में यूके में एक है goc, general optical council, ये एक बॉडी है जो Optometrist को मतलब रेगुलेट करती है यूके में, इसकी लाइसेंस होनी चाहिए, ठीक है। इसकी लाइसेंस के लिए आपके पास डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए प्रॉपर। क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए? सबसे पहले आपके पास टेंथ ट्वेल्थ, उसके बाद आपकी जो बी एस सी करी है आपने या जो डिग्री करी है, डिप्लोमा या डिप्लोमा या डिग्री करी है ऑप्टोमेट्री में, वो होनी चाहिए। ट्रांसक्रिप्ट होनी चाहिए, डिग्री की सर्टिफिकेट्स होनी चाहिए, English medium of instruction English होनी चाहिए, आपके पास पासपोर्ट होनी चाहिए, आपके एड्रेस प्रूफ होनी चाहिए। उसके बाद आपका जो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होनी एक्सपीरियंस की लेटर होना चाहिए। ये सारे चीज़ें जब आपके पास है फिर आप goc के लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इनकी जो वेबसाइट की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हो क्या क्या एडिशनल डॉक्यूमेंट वगैरह चाहिए। और इसकी फ़ी वगैरह लगभग पचास हज़ार इंडियन रुपीज़ के आसपास है, आपको फ़ी पे करना पड़ता है। और उसके बाद एक या दो महीना लगता है, उसमें आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाती है। जब आपके पास दो साल, एक साल या दो साल का एक्सपीरियंस है, goc का रजिस्ट्रेशन बन गया, फिर आप यहाँ पे जॉब करने के लिए एलिजिबल हैं, आप जॉब अप्लाई कर सकते हो। Different hospitals, different NHS, different जो पेस मेकर्स है, जो चश्मा बनाते कंपनीज है, इनकी आउटलेट्स है, क्लिनिकल सेंटर्स है, इनमें आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। एवरेज सैलरी लगभग thirty eight thousand, thirty eight thousand pound है एक साल का। लगभग इंडियन हिसाब करोगे तो पैंतीस से छत्तीस लाख रुपए एक साल की सैलरी मिल जाती है यहाँ पे। और प्रोफेशनल ग्रोथ तो बहुत अच्छी है। प्रोफेशनल ग्रोथ में आप जैसे आप एज ए Optometrist स्टार्ट कर सकते हो, उसके बाद आप स्टोर इंचार्ज, स्टोर मैनेजर, फिर मतलब रीजनल स्टोर में जा सकते हो, उसके बाद हॉस्पिटल्स में आ, बहुत ही टॉप लेवल में, क्योंकि यहाँ पे जो प्रोफेशनल ग्रोथ होता है कंपेयर टू अदर कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे टॉप लेवल में मैन पावर और बॉटम लेवल पे भी मैन पावर की शॉर्टेज है। यहाँ पे Optometrist की जो चेन है, मतलब Vision express, Boots, Superdrug, बहुत सारे मतलब जो आई क्लिनिक है बहुत सारे हैं यहाँ पे all over UK, all over Europe. तो आप कहीं पे भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। जॉब बहुत सारे जॉब्स हैं, ऑब्वियसली ये शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में है तो आपको बहुत सारे वैकेंसी देखने को मिलेगा।
और मुझे ये चीज़ की कंफर्मेशन नहीं है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स है इसमें Optometrist की क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, क्योंकि मैंने अभी तक नहीं देखा कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में Optometrist, क्योंकि ये ज़्यादातर एनएचएस में ही होता है या तो ये जो कंपनीज़ हैं इनकी जो क्लिनिकल सेंटर्स है या जो स्टोर्स है उसी में ही होते हैं Optometrist. मुझे इस चीज़ के बारे में पता करने की कोशिश करूँगा, फिर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ, मेरे साथ जुड़े रहिए।